नमस्कार, मैं हूं आपके साथ ज्योति सांगवान और आप देख रहे हैं बड़ी बात। बड़ी बात में आज हम उस हंगामे की बात कर रहे हैं जो कि सरकार के सामने पेश आ रहा है। जिस बवाल की हम बात करेंगे वो कई महकमों से जुड़ा है और कई संगठनों से जुड़ा है जो कि सड़कों पर आ गए हैं अपनी मांगों को लेकर सरकार के सामने। तो आज की इस चर्चा में आंगनवाड़ी वर्कर्स की तो बात करेंगे ही, साथ ही पंचकुला में जो एक्सटेंशन लेक्चरर्स अपनी मांगों को लेकर धरने पर हैं उनको लेकर भी चर्चा करेंगे। तो आज बजट सत्र की शुरुआत हुई और बजट में बजट सत्र की अगर बात कर लें तो आंगनवाड़ी वर्कर्स को लेकर भी एक हंगामे की शुरुआत वहां भी देखी गई। विपक्ष की ओर से और खास तौर पर कांग्रेस की ओर से यह साफ कर दिया गया कि आंगनवाड़ी वर्कर्स की मांगों को लेकर बवाल किया जाना है इस सत्र के दौरान। लेकिन अच्छी बात जो है आंगनवाड़ी वर्कर्स के लिए अपने आप में यही है कि विपक्ष साथ आ चुका है। इनेलो की ओर से साथ समर्थन दिया गया है, साथ ही कांग्रेस की ओर से भी साथ समर्थन है आंगनवाड़ी वर्कर्स को। haryana में विकास की रफ्तार बेहद तेज है, ये सरकार कहती है, लेकिन इसी रफ्तार से haryana में सरकार के खिलाफ धरने भी बढ़ते नजर आए। सूबे में आज कमोबेश हर एक वर्ग, हर एक संगठन अपनी मांगों को लेकर सड़कों पर है, चाहे वो आंगनवाड़ी वर्कर्स हों या फिर बाकी कर्मचारी। अपनी मांगों को लेकर आंगनबाड़ी वर्कर्स लगातार हड़ताल कर रही हैं। पिछले कई दिनों से वेतन बढ़ोतरी की मांग को लेकर सड़कों पर आई हैं, लेकिन इनकी सुनने वाला कोई नहीं। सोमवार से haryana के विधानसभा सत्र का आगाज हुआ और आंगनवाड़ी वर्कर्स ने इस विधानसभा सत्र के दौरान सदन का घेराव करने की कोशिशें की। आज आंगनवाड़ी वर्कर्स ने अपने ऐलान के मुताबिक सदन का घेराव करने के लिए कूच किया, लेकिन पुलिस ने विधानसभा से पहले ही आंगनवाड़ी वर्कर्स को रोकने का काम किया, जिसके बाद आंगनवाड़ी वर्कर्स ने चंडीगढ़ में अपना डेरा जमा लिया है। तो प्रदेश भर में ये आंगनवाड़ी वर्कर्स अपना धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। वैसे तो सरकार ने चंडीगढ़ में आंगनवाड़ी वर्कर्स को रुकवाने की कोशिशें की पुलिस के जरिए, लेकिन सैकड़ों की संख्या में आंगनवाड़ी वर्कर्स बसों से चंडीगढ़ पहुंच चुकी हैं, अपनी मांगों को लेकर सरकार के खिलाफ नारेबाजी कर रही हैं।
दस ते कोई बीस कोई सौ कोस तेरे आई अपनी मांगा खातर कर रे बाण लड़ाई।
अपनी मांगों को पूरा कराने के लिए कई दिनों से सड़कों पर आंगनवाड़ी वर्कर्स हैं। ऐसे में अब आंगनवाड़ी वर्कर्स को राजनीतिक साथ मिला है। चंडीगढ़ में आज कांग्रेस के विधायक दल की नेता किरण चौधरी ने आंगनवाड़ी वर्कर्स के धरने को साथ समर्थन दिया। इस दौरान किरण ने बीजेपी सरकार पर कर्मचारियों के साथ धोखा करने के आरोप लगाए हैं। साथ ही आंगनवाड़ी वर्कर्स की मांगों को विधानसभा में उठाने की बात कही गई है।
राज्यपाल का अभिभाषण प्रस्तुत किया है, वो केवल जलेबियां बनाई हैं, असलियत के अंदर धरातल के ऊपर कुछ नहीं है। लोगों का ध्यान भटकाने के लिए और बहुत ही मधुर भाषा के अंदर उसको पेश करा गया है और कोई भी ऐसा बिंदु नहीं है जो उसके अंदर कोई जिसमें पॉजिटिव या कुछ तथ्य उसमें नज़र आए। लॉ एंड ऑर्डर आज के दिन इतना ज़बरदस्त आप जानते हैं, बुरे हाल हैं, उसका उसका कोई मेंशन ही नहीं है। किसानों के बारे में आय जो है 2022 तक की बात कर रहे हैं। आज के दिन जो किसान है वो बिल्कुल ही धरती के ऊपर लग गया है और ये 2022 तक उसकी आय डबल करने की बात कर रहे हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं दर्शाती हैं कि बीजेपी और इन सरकार ने ये समझ लिया है कि अब जो है इनके पास कुछ ठोस रह नहीं गया है, इसलिए इनको भटकाए जाओ और जलेबियाँ बनाए जाओ।
विधानसभा के दूसरे दिन भी आंगनबाड़ी वर्कर्स सदन का घेराव करने की कोशिशें करेंगी। वहीं करनाल में भी आंगनबाड़ी वर्कर्स सीएम आवास का घेराव करने की कोशिशें करेंगी। देखना ये होगा कि क्या सरकार आंगनबाड़ी वर्कर्स की मांगों को सुनती है या फिर आंगनबाड़ी वर्कर्स को अभी और सड़कों पर रहने की जरूरत है। आंगनबाड़ी वर्कर्स को मिल रहा राजनीतिक साथ सरकार पर कितना दबाव डालेगा, ये भी देखना दिलचस्प होगा। साथ ही एक्सटेंशन लेक्चरर्स यूनियन का धरना भी लगातार जारी है। रविवार को धरने के लिए पूरे haryana से लेक्चरर्स पंचकुला पहुंचे, अपनी मांगों को लेकर मुख्यमंत्री निवास का घेराव करने के लिए निकले, लेकिन पुलिस ने एक्सटेंशन लेक्चरर्स को चंडीगढ़ पंचकुला बॉर्डर पर रोककर उन पर वाटर कैनन का इस्तेमाल किया। साथ ही पुलिस ने एक्सटेंशन लेक्चरर्स पर हल्का बल प्रयोग भी किया। इसमें आधा दर्जन के करीब एक्सटेंशन लेक्चरर्स घायल भी हुए, जिन्हें उपचार के लिए अस्पताल ले जाया गया। इससे पहले भी किसानों की दिल्ली कूच को अलग-अलग जगहों पर कुचलने की कोशिशें की गई थी। किसानों को दिल्ली पहुंचने से रोका गया था। ऐसे में सवाल ये उठता है, क्या सरकार का विरोध के रास्ते बंद करवा देना वाकई सही है? सरकार इन मुश्किलों से कैसे पार पाएगी? चूंकि चुनाव करीब आ चुके हैं, 2019 में चुनाव होने हैं, क्या सरकार पर मांगे मानने का दबाव रहेगा? ये देखना बेहद दिलचस्प होगा। ब्यूरो रिपोर्ट, Khabrain Abhi Tak. तो इसी मुद्दे को लेकर बजट सत्र के पहले दिन के बाद haryana के सीएम क्या कहते हैं वो सुने।
रखा गया है। दो दिन इसके ऊपर पूरी चर्चा होगी और उस चर्चा में विपक्ष के लोगों ने जो कहना होगा वो कहेंगे, सत्ता पक्ष के लोगों ने जो कहना होगा वो कहेंगे। आखिर ये एक, एक प्रकार से ऐसा एक डॉक्यूमेंट होता है जिसके ऊपर पूरी दो दिन की तीन दिन की चर्चा होती है। उस चर्चा में से उनको बताया जाएगा कि हमारी सरकार की उपलब्धियाँ क्या हैं। विपक्ष को भी बोलने का पूरा मौका मिलेगा, वो बोल सकते हैं। जितने पुराने हैं उसमें हर बार हर विषय इसमें होता ही है, ऐसा कोई नहीं है। चंडीगढ़ के ट्रांसफ़र का विषय कोई हर बार हर साल आता है, इसके ऊपर कुछ पिछले साल में कोई ऐसा हुआ भी कुछ नहीं है। और ये एक ऐसा विषय है जिसकी चर्चा जो कभी करनी होगी तब करेंगे। जहाँ तक आंगनबाड़ी की बात है, आंगनबाड़ी के जितने यूनियंस हैं उनसे हमारी बातचीत हो गई है और बातचीत के आधार के ऊपर जो उनको हमने बताना था बताया है। फिर भी कल इसके ऊपर चर्चा होगी तो मैं अपनी ओर से एक वक्तव्य दूंगा।
तो सीएम ने साफ जरूर किया है कि जितनी भी यूनियन है सबसे चर्चा हो गई है, लेकिन आंगनवाड़ी जो यूनियन है वो साफ कहती है कि सरकार की जो अपनी यूनियन है, जो कि आंगनवाड़ी यूनियन होने का दावा करती है, उनसे मुलाकात की गई, उनके बीच सहमति हो गई है और सरकार ने कह दिया कि मांगे मान ली गई, लेकिन आंगनवाड़ी वर्कर्स जो हैं वो सड़कों पर हैं। सरकार कैसे पार पाएगी और इनको रोका जाना ये कितना सही रास्ता है, चर्चा करेंगे। कुछ खास मेहमान हमारे साथ हैं, कांग्रेस प्रवक्ता रण सिंह मान हमारे साथ हैं इस चर्चा में, रमणीक मान बीजेपी प्रवक्ता हमारे साथ हैं, इनेलो प्रवक्ता रविंद्र सिंह ढुल हमारे साथ इस चर्चा में हैं, साथ ही ईश्वर सिंह एक्सटेंशन लेक्चरर आप हैं और श्रवण कुमार जांगड़ा सीटू नेता हमारे साथ इस चर्चा में रहेंगे, जो कि आंगनवाड़ी वर्कर्स का भी पक्ष रखेंगे। स्वागत है सभी का इस चर्चा में। शुरुआत करेंगे बीजेपी से। रमणीक मान सिंह जी, कितनी मुश्किलें और कैसा ये दौर देखते हैं जो फिलहाल हरियाणा में है?
देखिए, ऐसा है ज्योति के <clears throat> अक्रॉस द स्पेक्ट्रम अगर देखा जाए तो आज की डेट में जो भारतीय जनता पार्टी की हरियाणा सरकार है, ये विभिन्न कैटेगरीज के अंदर, चाहे वो डीसी रेट हो, चाहे वो होमगार्ड हो, चाहे आंगनबाड़ी वर्कर्स हों, इनको जो मानदेय दिया जा रहा है वो प्रदेश में सर्वाधिक है, सारी स्टेट्स के अंदर सर्वाधिक है।
जी। हम्म।
और मैं आंकड़ों के साथ आगे अपनी बात रखूंगा तो मैं आपको आंकड़े भी दूंगा।
हम्म।
और अगर ये बात कहीं से निकल के आए, जैसा कि आपने अपने ओपनिंग में कहा कि यूनियंस जो हैं वो सरकार की यूनियंस हैं, तो ऐसे क्या विपक्ष की यूनियंस भी हैं?
जी। हम्म।
क्या हम ऐसे कैटेगराइज कर सकते हैं कि कोई यूनियन सरकार की है, कोई विपक्ष की है?
हाँ।
तो सरकार वाली यूनियंस मान गई हैं और विपक्ष वाली यूनियंस नहीं मान रही। देखिए, ये तरीका ठीक नहीं है। कितनी यूनियंस हैं, कितने इनके प्रतिनिधिमंडल या शिष्टमंडल इनके आए हैं, डेलीगेशंस गए हैं मुख्यमंत्री जी के पास, उन्होंने पूरी संवेदना से इनकी बात सुनी है।
जी। हम्म।
उसके बाद उन्होंने आदेश जारी किए हैं जिसके तहत इनका मानदेय बढ़ाने की बात की गई है।
हम्म।
आंगनबाड़ी वर्कर्स का केस अलग है, गेस्ट लेक्चरर्स का या एक्सटेंशन लेक्चरर्स का केस अलग है। कुछ इसके अंदर कोर्ट के भी दाव पेंच हैं।
हाँ।
तो कई सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनको रिजॉल्व करने के लिए मंत्रालय स्तर पे भी और मुख्यमंत्री जी के स्तर पे भी आदेश जारी कर दिए गए हैं और प्रयास यह है कि जल्दी से जल्दी इनको निपटा और सुलझा लिया जाए।
हम्म। आप लोगों ने जो आदेश जारी किए, आंगनवाड़ी वर्कर्स कहते हैं कि किसी तरह के कोई आदेश नहीं है मांगों को लेकर।
देखिए, ऐसा है, जहाँ तक आंगनबाड़ी वर्कर्स का सवाल है तो इनके जो मानदेय है ये एक world बैंक एडेड प्रोजेक्ट है और ये वॉलंटियर्स हैं, ये सारे, they are not government employees.
हम्म।
इसमें साठ चालीस के रेशो के अंदर जो है ये सेंटर और स्टेट की कंट्रीब्यूशन रहती है।
जी।
अभी इनका जो लेटेस्ट है, जो अभी मेरी जानकारी में है, ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये वर्कर का मानदेय बढ़ा के ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये कर दिया गया है और ऐसी ऑफर दी गई है। अब कितनी इनके अंदर संगठन है, कितने इनके शिष्टमंडल हैं, कितनी डेलीगेशंस हैं, कितनी यूनियंस हैं, इस बात की मेरे पास जानकारी नहीं है।
हम्म। हम्म।
परंतु सरकार की तरफ से ये क्लियर ऑफर दे दी गई है कि तकरीबन ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये एक आंगनवाड़ी वर्कर की।
हम्म। जांगड़ा साहब, शुरुआत में आपसे दो ही सवाल हैं। एक तो आप लोगों के संगठन और यूनियन कितने हैं और आप लोगों की मांगे क्या हैं, जो कि सरकार जो कहती है कि सहमति हो गई उनसे अलग।
इसमें बहन जी ये है कि जो आंगनवाड़ी वर्कर और हेल्पर है, इसमें चार ग्रुप बने हुए हैं। हैं एक जो अपना संयुक्त कर्मचारी मंच से है, एक सीटू से एफिलेटेड, सीटू और सर्व कर्मचारी संघ haryana से एफिलेटेड है, एक बीएमएस जो भारतीय जनता पार्टी से एफिलेटेड है, एक और ग्रुप है जिसके बारे में मुझे भी इस तरह जानकारी नहीं है, लेकिन
हम्म। हम्म। क्या विपक्ष के भी हैं? फिर आपने कहा कि भारतीय जनता पार्टी से हैं वो।
नहीं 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 उसके बारे में हम विस्तार से नहीं कह सकते। मैंने स्पष्ट किया है कि उसके बारे में विस्तार से मैं नहीं कह
जी।
नहीं, आपने एक जांगड़ा जी, मेरा अनुरोध है, मेरा अनुरोध है जांगड़ा जी, देखिए मेरा निवेदन है, आपने एक ग्रुप को कह दिया सरकार का ग्रुप, आप अन्य ग्रुपों का बता दिया एफिलिएशन क्या है, यहाँ तो आप ऐसे ना करें।
सकता। ए, एक मिनट एक मिनट मान साहब, एक मिनट, एक प्लीज, अरे आप बोल रहे नहीं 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 एक ए, एक मिनट एक मिनट मैं वो क्लियर कर देता हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जो बीएमएस है तो किसकी है, है?
हम्म।
और रही बात नहीं नहीं हम नहीं एक मिनट, नहीं जैसे अब हम हम अपना परिचय दे रहे हैं सर्व कर्मचारी संघ और सीटू है, भले ही ठीक है वामपंथी विचारधारा से अपना ये लोग यानी अगर सर वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है लेकिन हकीकत ये है कि ये संगठन है, है?
आप, आप कौन से पॉलिटिकल पार्टी के ग्रुप से संबंध रखते हैं? सीटू कौन से पॉलिटिकल पार्टी से संबंध रखता है? गलत बात।
और रही बात हम ये सब, एक एक मिनट आप सुन लीजिए प्लीज़।
बाकी संगठन नहीं है।
हम ये कहना चाहते हैं कि यानी राज्य के अंदर, केंद्र के अंदर जो सरकार आती है वही अपना नया संगठन खड़ा कर देती है, है? और रही बात हम ये यानी मान साहब से पूछना चाहते हैं कि आ, ए, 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 एक मिनट एक मिनट आ, आप आप सुन लीजिए ना।
आपकी सरकार कब आई थी जो आपका संगठन खड़ा हुआ? वामपंथियों की सरकार haryana में कब आई?
हम ये पूछना चाहते हैं कि जब तक बीजेपी की सरकार यहाँ नहीं आई थी है, तो बीएमएस कहाँ थी यहाँ पर, है?
हम्म।
और रही बात
वामपंथियों की सरकार haryana में कब आई जो सीटू बन गया?
तो अब वामपंथियों की सरकार को कहां से लेकर आ गए सर?
ठीक है, नहीं नहीं आ, आप यानी बात सुनने को तैयार नहीं
सवाल
नहीं
है,
इतना है कि अगर आंगनवाड़ी
नहीं ज्योति,
है तो यानी इस बातचीत का औचित्य क्या है, है?
वर्कर्स को आपने जो कहा कि मांगे मान ली गई,
तो यानी
ज्योति मैं बताता
ये आंगनवाड़ी वर्कर्स को
आप
हूँ, ज्योति देखिए,
समझ में नहीं आया, ये आंगनवाड़ी जो वर्कर्स हैं उनको सरकार की ये बात समझ में नहीं आई, क्या सरकार की जिम्मेदारी अभी नहीं बनती है?
देखिए ज्योति, मेरा, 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 देखिए ज्योति, मेरा निवेदन यह है कि इनकी डिमांड्स थी,
जी।
इसमें मेरा ऐतराज है ज्योति जी, है
हम्म।
नहीं, सुनिए एक मिनट, मेरा, मेरा निवेदन आपसे,
देखो अब यानी हरनिक जी बात अपना रख रहे थे, हम बिल्कुल बीच में नहीं बोले, हैं?
अच्छा आप पूरी कीजिए,
और रही बात हम बातचीत कर रहे हैं तो बीच में बोलने का कोई औचित्य नहीं है,
नहीं आप कीजिए,
ठीक है, आपसे आपसे एक बार फिर से सवाल करेंगे।
हैं? तो हम
अभी मैंने सवाल पूछा,
नहीं जांगड़ा जी आप पूरी कीजिए,
हाँ हाँ
खुद मैंने सवाल पूछा रमणीक मान साहब, रमणीक मान साहब मैंने सवाल किया आपसे।
जांगड़ा जी आप अपनी बात पूरी कीजिए, कोई बात नहीं। हाँ ज्योति बिल्कुल जी। देखिए,
अगर आंगनवाड़ी वर्कर्स ये कहते हैं कि आपने जिन यूनियन के साथ मुलाकात की, जिस संगठन के साथ मुलाकात की, वो बीजेपी से जुड़े हैं, फिर इन लोगों को कम से कम संतोष ये हो कि मांगे अगर मान ली गई है तो दिखे वो कि ये लोग अपना धरना खत्म करें।
देखिए ऐसा है ज्योति, जब आपने अपनी ओपनिंग स्टेटमेंट में इसको एक पॉलिटिकल कर दे दिया, उसके बाद जब जांगड़ा जी ने अपना उद्बोधन शुरू किया, अपने वक्तव्य में उन्होंने कहा कि सुनिए, तो हाँ, आप, आप, आप सुनिए, फिर आंगनवाड़ी वर्कर्स के हवाले से अगर आपने कहा है तो मैं आपको ये ऑन द रिकॉर्ड कह रहा हूँ कि करीबन ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये एक आंगनवाड़ी वर्कर का जो मानदेय है या ऑनरोरियम है, वहाँ तक उसको ले गए हैं और ये ऑफर सरकार ने स्पष्ट तौर पे दी है।
हम्म। हमने आंगनवाड़ी वर्कर्स के हवाले से कहा, Khabrain Abhi Tak की स्टेटमेंट नहीं है ये। जी। हम्म। हम्म।
यदि इनको उससे कोई आपत्ति है सीटू को या सर्व कर्मचारी संघ को, तो इनको चाहिए अपना डेलीगेशन लेके मुख्यमंत्री जी के पास जाएं और अपनी मांगे रखें।
हम्म।
अगर इनको ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार आने के बाद एक संगठन खड़ा हुआ है, तो haryana में तो वामपंथियों की सरकार कभी आई ही नहीं, तो इनका संगठन कहाँ से आया?
हाँ।
देखिए, हर एक को पॉलिटिकल एफिलिएशन के साथ या पॉलिटिकल चश्मे से ना देख के अगर उसको हम केवल ये देखें कि डिमांड्स हैं और डिमांड्स मीट की जा रही हैं या नहीं, अगर आपको उसके अंदर कोई कमी पेशी लगती है तो आप ही अपना डेलीगेशन लेके जाइए, आपका स्वागत है।
हाँ। हम्म। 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 ठीक है जांगड़ा साहब, बहुत छोटा जवाब, बहुत छोटा जवाब जांगड़ा साहब।
परंतु ऐसे हाँ।
इसमें जैसे मान साहब कह रहे हैं कि अपना शिष्टमंडल लेकर के मुख्यमंत्री जी के पास जाइए आप, हैं, हमारी कितनी दौर की बातचीत हो चुकी है, हैं, और जैसे ये कह रहे हैं कि ग्यारह हज़ार पाँच सौ समथिंग कर दिया गया है, हैं, मैं आंकड़े के साथ कहता हूं कि इसमें स्किल और सेमी स्किल के आधार पर यानी दो कैटेगरी के अंदर बांटा गया है, वर्कर को और हेल्पर का इसमें नामो निशान नहीं है।
हाँ। जी। हाँ।
हैं, इसमें वर्कर को ग्यारह हज़ार चार सौ उनतीस रुपये से ऊपर यानी सरकार बढ़ी नहीं है, जो एक स्किल का दर्जा उसको देने का प्रयास है, और उसके साथ यानी दस हज़ार पाँच सौ के लगभग जो सेमी स्किल में जो पंद्रह साल से कम का दर्जा बनाया गया है तो उनको देने का प्रयास है।
हम्म। हम्म। जी।
और इसमें विशेष रूप से मैं आपको कहना चाहता हूँ कि इसमें आज तक रिटायरमेंट के ऊपर किसी भी बहन जी को कोई यानी इसका लाभ देने का यानी इसमें डिस्कशन नहीं की गई है, सिर्फ यानी वेतन तक सीमित है।
हम्म। जी। ठीक है।
और रही बात उसके साथ जो अपना।
रण सिंह मान साहब, कांग्रेस ने भी साथ दिया है आंगनवाड़ी वर्कर्स को।
निश्चित रूप से दिया है और कांग्रेस पार्टी के जितने विधायक हैं उन्होंने कल दिल्ली में, क्योंकि हुड्डा साहब आ नहीं सकते थे, उनके पाँव में फ्रैक्चर है, उन्हीं के निवास स्थान पर सभी विधायकों की बैठक हुई और इस बात पर निर्णय हुआ कि आंगनबाड़ी वर्कर जो हैं वो केवल आप ये साधारण कर्मी या वॉलंटियर जो भी ये अपनी भाषा में कह रहे हैं वो हैं, लेकिन वो haryana की माँ बहन बेटियां हैं और इस तरह एक्सटेंशन जो लेक्चरर हैं उसमें भी 80% से ज़्यादा हमारी बेटियां हैं।
जी। जी। हम्म। हम्म।
तो सरकार जो नारा देती है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो कम से कम इतनी संवेदना सरकार को दिखानी चाहिए कि वो उनसे कम से कम जो भी लीडरशिप है, मैं ये नहीं कहता हूँ कि, कि किस संगठन से वो जुड़े हुए हैं, लेकिन एक जो इशारा मिलता है, एक इशारा मिलता है, वो ये मिलता है कि वो भारतीय जो मजदूर संघ है उसकी मार्फत आए तो ज़्यादा तवज्जो सरकार दे, तो ये सरकार का प्रयास नहीं होना चाहिए।
बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बिल्कुल। हम्म। आ रहे हैं रणधीर मान साहब। हम्म। हाँ। जी।
जो लीडरशिप है इन संगठनों की, चाहे वो एक्सटेंशन लेक्चरर की है चाहे आंगनबाड़ी की है, उनसे भी यदि पूछेंगे तो वो जो ग्रास रूट की बात है, जो बिल्कुल धरातल की बात है, उससे सरकार भी वाकिफ़ होगी, क्योंकि जो उनकी समस्याएं हैं या जो उनके मुद्दे हैं या जो उनकी डिमांड है वो सरकार से ताल्लुक़ है और वो पूरी भी सरकार ने करनी है, तो वो गैप नहीं होना चाहिए अपने कर्मचारियों के बीच में, चाहे वो वॉलंटियर के रूप में है चाहे वो कर्मी के रूप में है।
हम्म। हम्म। हाँ। बिल्कुल।
तो इसीलिए सर, कांग्रेस पार्टी ने ये फैसला किया और आज आपने देखा भी कि कांग्रेस के नेता जो लेजिस्लेचर पार्टी की लीडर हैं मैडम किरण चौधरी, वो भी गई हैं, वो अपनी स्पष्ट बात उन्होंने कांग्रेस पार्टी की ओर से समर्थन जाहिर कर दिया।
जी। हम्म।
और विधानसभा में भी जब, क्योंकि आज गवर्नर महोदय ने का वो अभिभाषण था और उसमें बहुत ज़्यादा कार्रवाई सदन की होती नहीं है, तो और क्योंकि ऑबिचुरी रेफरेंसेज आते हैं, लेकिन उसमें भी इस बात का जिक्र किया।
हम्म। जी। हम्म।
और कल हमारे जो कॉल अटेंशन मोशन के रूप में या दूसरे जितने भी प्रोविज़न हैं सदन में रखे जा सकते हैं वो होंगे और पुरजोर सपोर्ट रहेगी।
ठीक है। जी। ठीक है, चलिए इनेलो का पक्ष जानेंगे। ढुल साहब, आप लोगों ने भी साथ दिया है आंगनबाड़ी वर्कर्स के, आप लोग भी साथ हैं।
बिल्कुल निश्चित रूप से हम पहले भी गए थे और आज तो नेता प्रतिपक्ष स्पष्ट रूप से जा कर के इनके वर्कर्स के बीच में जा कर के अपना समर्थन पार्टी की तरफ से दे करके आए हैं।
जी।
हमने भी इसमें मामले में भी मोशन लगा रखा है। मोशन के ऊपर कल भी जो है हम विधानसभा के अंदर इस मामले में पूरी चर्चा भी करेंगे और स्पष्ट रूप से जो है सरकार को इस मामले में घेरने के लिए कार्य भी करेंगे ताकि सरकार जो है इन लोगों के हित के अनुसार सोचे।
हाँ। हम्म।
बाकी ये बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण जो चीज़ है वो ज्योति हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि विभिन्न संघों की एक दो तीन चार प्रमुख मांग होनी चाहिए वर्कर्स की, ना कि संघों की होनी चाहिए।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं जो है भारतीय जनता पार्टी ऐसा लगता है कि इस आंदोलन को कहीं ना कहीं तोड़ तोड़ रही है। और आरएसएस की सबको पता है कि बीएमएस जो है आरएसएस का एक शेडो संगठन है, जैसे राष्ट्रीय किसान संघ है ऐसे ही भारतीय मजदूर संघ है जो आरएसएस के लिए ही कार्य करते हैं ये लोग।
हम्म। हम्म।
तो इनका कहीं ना कहीं जो है अपना इनका सिस्टम जो है वो बीच में घुस करके अपना एक डेलीगेशन बनाना, जा करके कथित तौर पे मांगों को जो है स्वीकार करवाना, जबकि ग्राउंड लेवल पे जो लोग बैठे हुए हैं उन लोगों को उसकी ना तो जानकारी है ना ही वो लोग उसकी हामी भर रहे हैं।
हम्म। हाँ। हम्म।
तो ये कहीं ना कहीं जो है मेरे को लगता है कि आंदोलन तोड़ने की एक एक प्रयास मात्र है, इसके अलावा मैं इसको कुछ नहीं मानता।
रमणीक मान साहब, आप बताइए, अब क्या विभाजन करके कमजोर करके जाने की कोशिशें हैं इस आंदोलन को, या जो खिलाफत की जा रही है हड़ताल के तौर पर?
नहीं, सवाल नहीं पैदा होता। देखिए, मैं पहले तो माननीय रण सिंह मान जी की जो बात है उसके अंदर इन्होंने कहा, देखिए सीनियर लीडर हैं, चुनावों की पूर्व संध्या में 2014 के जनवरी के माह में इन्होंने पच्चीस सौ रुपये मानदेय बढ़ाने की बात करी।
हम्म। हम्म।
हुड्डा साहब ने आंगनबाड़ी वर्करों के संबंध में बात करता हूँ मैं। आज अगर कहते हैं कि ये हमारे जो सीएलपी लीडर हैं वो गई हैं या हमारे जो पूर्व मुख्यमंत्री वो नहीं आ पाए, किसी कारणवश कोई बात नहीं, इन्होंने अपने सरकार से जब तक ये सत्ता विहीन नहीं हुई तब तक इन्होंने वो डिक्लेयर की हुई भी इन्होंने मानदेय बढ़ाया नहीं, पच्चीस सौ रुपये जिन्होंने बढ़ाना था।
हम्म।
और आ, हमने आने के बाद जो है इस आ, जो बढ़ी हुई रकम है इसको हमने रेट्रोस्पेक्ट से उनको लागू करके दिए हैं पैसे।
हम्म।
और अभी भी मैं जैसे आपको कह रहा था कि अक्रॉस द स्पेक्ट्रम ऐसा नहीं है केवल आंगनबाड़ी वर्कर्स या एक गेस्ट लेक्चरर्स या एक्सटेंशन लेक्चरर्स की बात है, यहाँ पे डीसी रेट्स हो गए, मनरेगा के अंदर जो ऑनरेरियम है वो है, चाहे वो होम गार्ड्स की जो सैलरीज है उनको कॉन्स्टेबल्स के इक्विवेलेंट लेके आना है। मतलब भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने हर ऐसा संभव प्रयास किया जिसके तहत देखिए पिछले बजट सत्र में पच्चीस सौ करोड़ रुपए का बाहर आया था इन इन प्रोविजंस को इम्प्लीमेंटेशन के अंदर।
आप लोगों ने इतना किया फिर भी कर्मचारी वर्ग जो है सड़कों पर क्यों है?
और देखिए ऐसा है कि देखिए नहीं नहीं ज्योति जी ऐसा है, ज्योति जी देखिए ऐसा है, आपके आपके समक्ष आज तीनों जो प्रमुख राजनीतिक दल हैं haryana के, भारतीय जनता पार्टी, नेशनल लोकदल और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रवक्ता यहाँ पे आपके बीच में बैठे हैं।
क्या समझाने में कहीं परेशानी रही कि आप लोगों के लिए काम किया गया है, उसे समझिए। हम्म।
तो मैं आपको जब आंकड़ों के सहित एक बात बता रहा हूँ कि ये पैसे बढ़ाए गए हैं।
हम्म।
आप देखिए जो हमारे साथ सीटू के जांगड़ा साहब हैं, इनको चाहिए कि बताएं कि हम क्या चाहते हैं। उसका डेलीगेशन अगर उनको नहीं ये मानने तो अपना डेलीगेशन लेके जाएं, वहाँ पे अपना बात रखें।
नहीं, सरकार की जानकारी में है इन लोगों की मांगे क्या हैं, वो बहुत नहीं नहीं है, सरकार की जानकारी में पूरी है।
देखिए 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 ज्योति, ऐसा है, मेरा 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 कहना, मेरा केवल
एक और एक और मेहमान है हमारे साथ, ईश्वर सिंह जी, आप लोगों की मांगे क्या हैं? आएंगे आपके पास Ishwar Singh ji.
Jyoti madam, extension lecturer 2010 से haryana के सरकारी कॉलेजों के अंदर कार्यरत हैं।
हम्म।
इन सभी की क्वालिफिकेशन यूजीसी के अकॉर्डिंग नेट, पीएचडी और जेआरएफ है। पिछले 2010 से एक्सटेंशन लेक्चरर्स का जो सैलरी थी वो ढाई सौ रुपये पर पीरियड थी और मैक्सिमम अठारह हज़ार रुपये थे।
जी।
कई साल तक एक्सटेंशन लेक्चरर्स ने धरने किए, प्रदर्शन किए और आंदोलन किए और उसके बाद पच्चीस हज़ार रुपये फिक्स किए।
हम्म। जी।
लेकिन आप ये बताइए, पच्चीस हज़ार रुपये फिक्स तो कर दिए लेकिन कोई जॉब सिक्योरिटी नहीं है।
हम्म। जी।
आज 80 के लगभग हमारे एक्सटेंशन एलिजिबल एक्सटेंशन लेक्चरर जो माँ बाप ने इतने खून पसीने से पढ़ाए थे वो आज घर में बैठे हैं और 500 के लगभग एक्सटेंशन लेक्चरर जो आगे फ्रेश भर्तियाँ आ रही है उनसे बाहर होने की तलवार उनके ऊपर लटकी हुई है।
हम्म। हम्म।
एक्सटेंशन लेक्चरर जो 80% सरकारी कॉलेजों के अंदर अपना पढ़ा रहे हैं और जिसे काम चल रहा है, और स्टेट गवर्नमेंट जिसका अरबों रुपए का बजट बचा है इस चीज़ से, उनकी एक ही मांग है आज के दिन कि उनके रोजगार को न छीना जाए, उनको बेरोजगार न किया जाए और स्टेट गवर्नमेंट कोई ऐसी पॉलिसी बनाए कि जो हमारे साथी बाहर बैठे हैं उनको अंदर लिया जाए और आगे से किसी भी एक्सटेंशन लेक्चरर को बेरोजगार न किया जाए।
हम्म। जी। हम्म। रमणीक मान साहब, इन लोगों के लिए सरकार का स्टैंड क्या है, वो एक बार के लिए क्लियर कीजिए।
देखिए ऐसा है, जहाँ तक एक्सटेंशन लेक्चरर्स का संबंध है, उन्होंने खैर अपने उद्बोधन में खुद कहा कि अठारह हज़ार से बढ़ा के पच्चीस हज़ार किया गया है।
हम्म।
अभी एक ऐसा ही केस हाई कोर्ट में विलंबित था जिसकी दस तारीख को या नौ तारीख को हियरिंग थी।
हम्म।
अमोल रतन सिंह जो अपने माननीय जस्टिस हैं haryana पंजाब haryana हाई कोर्ट के, उन्होंने इसके अंदर निर्देश दिए हैं कि जो एन ई टी क्वालिफाइड नहीं है उनको लास्ट कम फर्स्ट को के आधार पर रिप्लेसमेंट के अंदर उनको जैसे चेंज किया जाए।
हम्म।
देखिए जैसे इन्होंने कहा कि यूजीसी के जो मानदंड हैं उनको, उनको लागू करना अनिवार्य है और अब जैसे जैसे पोस्ट निकलती जाएंगी वैसे वैसे रिप्लेसमेंट्स भी आती जाएंगी और जो एन ई टी क्वालिफाइड नहीं होंगे उनको जाना पड़ेगा, उसके अंदर कोई संदेह नहीं है क्योंकि वो एक हाई कोर्ट की तरफ से आई हुई डायरेक्शन है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जहाँ तक संबंध है सैलरीज का, वो अठारह से बढ़ा के पच्चीस हज़ार की गई है।
हम्म।
तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी ऐसी डिमांड रही है जिसके, जिसको अनदेखा किया गया है या जैसे अभी उन्होंने कहा कि निकाला ना जाए, तो इस प्रक्रिया के तहत अगर कोई नौकरी खोता भी है तो उसके अंदर आश्वासन दिया है सरकार ने, और इसके तहत अगर किसी की नौकरी जाती भी है तो उसको घर बैठे भी तनख्वाह देने का प्रावधान सरकार ने कहा है हम करेंगे ऐसा।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो इसके अंदर मेरा नहीं ख्याल कि कोई विषय रह जाता है ऐसा या कोई ऐसा मसला रह जाता है, या तो इंक्रीमेंट इन सैलरी हो या जॉब सिक्योरिटी के अंदर निकालने के बाद भी हमने कहा है कि हम घर बैठे को भत्ता देंगे, उसके अंदर कोई संदेह नहीं है।
हम्म। ईश्वर सिंह जी, ऐसा कोई विषय या कोई मसला नहीं रहता कि आप लोग धरना दें, बताइए। हम्म।
पर अब इनकी क्या प्रमुख डिमांड्स हैं और किस प्रकार से ये चाहते हैं वो पूरी हो, अगर
ठीक है ईश्वर सिंह जी बोलिए।
ज्योति जी, अभी रमनीक जी ने जो कहा कि हमने इनके पच्चीस हज़ार रुपये किए हैं,
हाँ, ज़्यादा आगे बढ़े।
हम्म।
आप ये देखिए कि सात साल पढ़ाने के बाद जिन एक्सटेंशन लेक्चरर्स का इतना शोषण हो चुका कि उनके पच्चीस हज़ार रुपये फिक्स किए हैं, लेकिन अगर हम यूटी में देखें तो यही नेट पीएचडी क्वालिफाइड जो एक्सटेंशन लेक्चरर है उनको अड़तालीस हज़ार रुपये दिए जाते हैं।
जी। हाँ।
और अगर हम दिल्ली के अंदर कॉलेजेस के अंदर जाके देखें तो इन्हीं नेट पीएचडी जेआरएफ जो कॉन्ट्रेक्चुअल लगे हुए होते हैं उनको बावन हज़ार रुपये दिए जाते हैं।
मेरा निवेदन है,
तो haryana सरकार ने ये कोई बहुत बड़ा एहसान नहीं किया है,
हम्म हम्म।
देखिए
जी।
सच्चाई है ये। आज आप देखिए, हम कंपैरिजन करते हैं, अगर हमारे कंप्यूटर टीचर जो हैं उन हमें बड़ी खुशी हुई कि haryana सरकार ने उनकी सैलरी बढ़ाई, लेकिन आप कंपेरिजन देखिए उनको तेईस हज़ार रुपये हैं।
हाँ जी ढोल साहब। हम्म। हम्म।
आप ये देखिए जो गेस्ट टीचर हैं, हमें बहुत खुशी हुई कि उनकी सैलरी बढ़ाई, तीस हज़ार रुपये हैं।
हाँ। जी।
आप कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर देखिए तेईस हज़ार रुपये हैं, आईटीआई इंस्ट्रक्टर देखिए छत्तीस हज़ार रुपये हैं, जबकि एक्सटेंशन लेक्चरर नेट पीएचडी और जेआरएफ हैं और उनके पच्चीस हज़ार रुपये करके haryana सरकार हमारे ऊपर एहसान करती है, जबकि सच्चाई ये है कि एक्सटेंशन लेक्चरर ने haryana सरकार के अरबों रुपए बचाए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
माननीय हाई कोर्ट के अंदर हजारों हमारे एक्सटेंशन लेक्चरर गए और
रविंद्र ढोल साहब, इनेलो का क्या स्टैंड है?
देखिए, पच्चीस हज़ार रुपये की जो बात रमनीक जी कह रहे हैं, मैं आपको बता दूं, माननीय पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट के डिसीजन के कंप्लाइंस में पच्चीस हज़ार रुपये किया गया था। इससे पहले तो और भी कम था, तो ये सत्रह हज़ार के आसपास में होता था।
हम्म। बिल्कुल।
यदि ये, ये ईश्वर जी बता देंगे, इनके, इनके पास में जानकारी होगी,
अठारह हज़ार था।
हाँ।
मैं एग्जैक्टली याद नहीं कर पा रहा हूँ, दो साल पहले की बात है जब ये डिसीजन हुआ था कोर्ट का।
हम्म।
तो एक कोर्ट की कंप्लाइंस के अंदर जो कार्य किया गया उसके ऊपर तो मुझे नहीं लगता है कि भारतीय जनता पार्टी की कोई उपलब्धि है।
हाँ।
लेकिन जहाँ तक बात एक्सटेंशन लेक्चरर की है, स्पष्ट रूप से देखें तो जो नॉर्मल जो लेक्चरर आपके असिस्टेंट प्रोफेसर हैं जो भी है, उनके बराबर में ही ये कार्य कर रहे हैं, बराबर का ही इनकी ड्यूटी रहती है। तो ऐसे में इक्वल पे इक्वल वर्क के हिसाब से इनको निश्चित रूप से इनको मानदेय उतना ही मिलना चाहिए जितना एक रेगुलर को मिलता है, क्योंकि क्योंकि इनको बाकी चीज़ें तो इनको मिल ही नहीं रही है।
हम्म। बिल्कुल।
देखिए, बहुत सारे लाभ हैं जो इनके पास में नहीं है, क्योंकि इनको किसी भी समय हटाया जा सकता है, हर टाइम ये खतरे पे है, जैसे ही रेगुलर आएगा उस इनमें उसमें से इन्हें इन्हें रिप्लेस कर दिया जाएगा।
हम्म। बिल्कुल। हाँ, जॉब सिक्योरिटी नहीं किसी भी तरह की।
कम से कम इनके पास में एक फाइनेंशियल सिक्योरिटी तो निश्चित रूप से होने का इनके पास में इनका मौलिक अधिकार है, जो कि सरकार को देना ही देना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और मैं इस बात से बिल्कुल सहमत हूँ कि हजारों करोड़ रुपया जो ये बचा रहे हैं, क्योंकि रेगुलर जो आपके स्टाफ है उसकी जो है लाइबिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है।
हम्म। रमणीक मान साहब।
देखिए, मैं जिस बात को कहना चाह रहा था वो ये थी कि समान कार्य समान वेतन की ओर haryana सरकार अग्रसर है। हम प्रयास यही कर रहे हैं कि जैसे होमगार्ड्स के अंदर हमने समान कार्य समान वेतन के अंदर होमगार्ड वॉलंटियर्स की सैलरी,
हम्म। सर 2019 करीब है, आप लोग अगर सर ही रखेंगे या फिर कहेंगे भी कि कर दिया गया पूरे haryana में समान काम समान वेतन।
ज्योति देखिए, हर एक चीज़ जो है वो स्टेप वाइज होती है। अभी कई कैटेगरीज में, जैसे आपको कहा था अक्रॉस the spectrum क्या है कि डीसी रेट्स के अंदर करीबन 112 कैटेगरीज ऐसी विभिन्न हैं जिनके अंदर समान कार्य समान वेतन के ऊपर हम काम कर रहे हैं, जैसे skilled, semi skilled, unskilled labour, उनके ऊपर काफ़ी हद तक ये काम कंप्लीट हो चुका है।
हम्म। हम्म। जी।
और जहाँ तक अभी हम जो मसला डिस्कस कर रहे हैं, उन्होंने कहा कि सात साढ़े सात साल से शोषण हो रहा है।
हाँ।
हमारी सरकार को आए आज तीन साल चार महीने और सात दिन पूरे हुए हैं।
आगे जांगड़ा साहब। हम्म। हम्म।
और हमारा प्रयास ये है कि अगर देखिए, बड़ा अच्छा अभ्यास है ढुल साहब का, क्योंकि हर एक चीज़ में ये प्रयास करते हैं कि सरकार की कोई उपलब्धि हो तो उसको ये कह देंगे भी कोर्ट के माध्यम से हुआ है, क्योंकि खुद ये अधिवक्ता हैं तो ये चाहते हैं कि सरकार की किसी भी उपलब्धि का
हम्म। हम्म। नहीं, कोर्ट के माध्यम से हो जितना हो सकता है वो भी कीजिए
कोर्ट के माध्यम से ही हुआ है।
देखिए देखिए
मैं
ना, समान काम
देखिए,
केस का रेफरेंस
समान वेतन भी कर
नहीं नहीं,
भी बोल दूंगा यदि
दीजिए।
देखिए ज्योति ऐसा है,
हम्म।
जरूरत होगी तो।
देखिए मैंने जैसे आपको पहले उदाहरण दिया कि कांग्रेस पार्टी की सरकार ने जनवरी 2014 के अंदर एक पच्चीस सौ रुपये का इंक्रीमेंट घोषित किया, उसके बाद दिया नहीं, परंतु हमने जो घोषणा की हमने दिए हैं आज तक, और जो हम आज भी घोषणा कर रहे हैं वो भी करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ऐसा ही विचार मुख्यमंत्री जी ने बार बार ये कहा है कि सब हम समान कार्य समान वेतन के, देखिए क्या है कि इसके अंदर प्रपोजल्स मांगे गए हैं विभिन्न विभागों से, एक कैटेगरी नहीं है इसमें, विभिन्न कैटेगरीज हैं, चाहे वो शिक्षा से संबंधित हो, स्किल्ड हो, अनस्किल्ड हो, सेमी स्किल्ड हो या कोई स्पेसिफिक जॉब्स हो, उसके लिए देखिए देखिए ऐसा है, सरकार सुन रही है, देखिए नहीं ज्योति ऐसा नहीं होगा, सरकार सुन रही है, सरकार ने सुनी है।
कम से कम जो लोग सड़कों पर हैं उनकी सुने सरकार। रण सिंह मान साहब, मान साहब। हम्म।
देखिए जो शिष्टमंडल गए हैं, डेलीगेशंस गई हैं, उनकी बातें सुनी भी गई हैं, उनके ऊपर इंप्लीमेंटेशन भी हुआ है।
हम्म।
और अगर किसी शिष्टमंडल को या किसी एक गुट को, जैसे कि मैं पहले कहा कि इनके अंदर विभिन्न गुट हैं, अगर कोई गुट सेटिस्फाइड नहीं है वो अपना डेलीगेशन लेके जाए, नहीं पूरा किया गया,
आ रही जांगड़ा साहब, आपसे ही सवाल करेंगे। रण सिंह मान साहब बोलिए आप कि कांग्रेस ने जो कहा था उसे पूरा नहीं किया गया, लेकिन बीजेपी ने कर्मचारियों के साथ जितने भी वादे किए उनको बीजेपी पूरा करेगी।
नहीं सुन, नहीं ये बिल्कुल पता नहीं ये कहाँ से तथ्य उठा करके ले आए हैं
हम्म।
सत्य है।
ना। यूँ सत्य कहने से सत्य नहीं होता है।
तो आप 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 रिसर्च करके आया करो।
बाकायदा आज नहीं, हम मैं रिसर्च करके आया हूँ तभी तो बता रहा हूँ।
नहीं,
हम्म।
बाकायदा वो अमल में लाया गया, सब ने उसको ड्रा किया और जो जिन्होंने बैंक से या ट्रेजरी से ड्रा किया वो इस बात के गवाह हैं।
हाँ। हम्म।
इनके कहने से सच्चाई जो है उसको झूठ में नहीं बदला जा सकता।
हम्म।
ये कह रहे हैं, ये भी कह रहे हैं, वो दुरुस्त करने, वो एक बार देख लें। मैं कह रहा हूँ कि haryana में कांग्रेस शासनकाल में सबसे ज़्यादा देश में यदि आंगनबाड़ी वर्कर को मानदेय था तो haryana में था।
हम्म। हम्म।
और ये जो इन्होंने 600 और मामूली जो बढ़ोतरी की है वो सेवन्थ पे कमीशन जब कर्मचारियों को दिया गया, जब शोर मचा कि भाई इनको वंचित नहीं रखा जाना चाहिए, तब दिया गया।
हम्म। ठीक है।
दिया, अच्छी बात है, लेकिन कुछ बातें ऐसी हैं कि ये जो आंगनबाड़ी के जो है ना, इनकी जॉब जो है ना वो बड़ी है।
हम्म। हम्म।
पहले इतने इशू नहीं थे इनके पास, जिसको ये रजिस्टर बोलते हैं कि हमारे पास पाँच रजिस्टर थे, फिर दस हुए, फिर अब जो मौजूदा है वो पंद्रह हैं।
हम्म।
यानी इतने विभिन्न महकमों के मल्टीपल जॉब आ गई इनके पास।
जी, काम बढ़ा है।
उन हाँ, उनको जो है, जो बच्चे हैं उन उनके भी कुपोषण का ना हो, जो मातृत्व में हैं बहन बेटियां उनकी देखनी पड़ती है, टीकाकरण का काम, इस तरह पंद्रह तरह की जॉब्स हैं।
हम्म। हाँ। ठीक है।
तो उनकी जब वर्कलोड उनके ऊपर आया है और वो तीन बजे से पहले शायद ही कोई आंगनबाड़ी वर्कर या हेल्पर घर जा पाती हो।
हम्म। ठीक है, ठीक है, चलिए इन्हीं से पूछेंगे। जांगड़ा साहब क्या?
ए, ए, एक सेकंड जी, इसलिए हम ये कह रहे हैं कि ये जो है इन इनके बारे में जिस कंडीशंस में ये काम कर रहे हैं, जो इनके ऊपर भार आ गया है उसी हिसाब से सरकार को ये बात सोचनी चाहिए।
हाँ। ठीक है, ठीक है जांगड़ा साहब थोड़ा जल्दी जल्दी।
अब मैं एक महत्वपूर्ण बात बता मैं एक महत्वपूर्ण बात बताता हूँ।
हम्म। हाँ।
मैं ये कह रहा हूँ कि ये रोकने में इनको क्या मज़ा आता है।
हम्म।
लोगों को एक संविधान ने भी दे रखी है और लोकतंत्र में ये ए, किसी ने नाजायज़ नहीं बताया।
बिल्कुल।
मैं खुद गवाह हूँ, आज पंचकुला में दादरी से पांच बड़ी गाड़ियाँ बस भर करके आंगनबाड़ी वर्कर और हेल्पर की आई।
हम्म। हम्म।
और उनको बॉर्डर पर जब अंदर आने लगे तो हरियाणा पुलिस ने रोका, जबकि वो काम यदि यूटी पुलिस का होना चाहिए था, क्योंकि वो उसकी थी हरियाणा पुलिस बीच में कहाँ से आए?
जी। बिल्कुल।
ए, ए, एक सेकंड जी, ए, एक सेकंड, हाँ मैं यही कह रहा हूँ, मैं यही कहना चाहता हूँ।
किसानों के मामले में भी यही देखा गया कि दिल्ली जाने से किसानों को हरियाणा पुलिस रोकती है।
इसी तरह अपने देश की राजधानी में किसानों को जाने से रोका, अपने ही कर्मचारियों को हरियाणा सरकार रोक रही है, यूटी सरकार नहीं रोक, यूटी एडमिनिस्ट्रेशन नहीं रोक रहा है।
हाँ।
हम पटरी के ऊपर धरने पर बैठे, तब जा कर के उनको एक घंटे की जद्दोजहद के बाद उनको आने दिया।
हम्म।
ये कैसा रवैया, ये रवैया ये दर्शाता है, हाँ हाँ, ये बेमाने हैं लोकतंत्र।
हम्म। ढोल साहब, लोकतंत्र भी बेमानी हो जाता है ऐसे में कि अगर शांतिपूर्वक लोग अपनी बातों को रखने की कोशिशें करें, जाने की कोशिशें करें तो उन्हें रोका जाता है।
हाँ, तथ्य तो गलत पेश किए भी जा रहे हैं,
ढोल साहब।
जी बिल्कुल बिल्कुल निश्चित रूप से।
एटीट्यूड भी बहुत एंटी पीपल है,
देखिए राइट टू प्रोटेस्ट
हम्म।
एंटी एम्प्लॉय है।
मैंने आपको ज्योति पहले भी बताया था, रामलीला मैदान की एक जजमेंट थी जब कांग्रेस सरकार के दौरान वहाँ से भगाया गया था दिल्ली में से लोगों को, वो प्रदर्शन कर रहे थे।
हम्म। जी।
सुप्रीम कोर्ट के बाकायदा जजमेंट में उन्होंने कहा था कि प्रोटेस्ट करना जो है मौलिक अधिकार है किसी भी व्यक्ति का लोकतंत्र के अंदर, क्योंकि जरूरी नहीं है सभी बातें उनके रिप्रेजेंटेटिव्स के थ्रू जो है सरकार तक पहुंचती हो, कहीं ना कहीं जनता को भी वो अधिकार रहता है, क्योंकि लोकतंत्र जनता के लिए और जनता के द्वारा तो होता है।
बिल्कुल। हम्म। हाँ। बिल्कुल।
हमारी सुनी हुई सरकार है, यदि हम ही उनसे नहीं मांगेंगे तो और कौन मांगेगा।
हम्म।
तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, ये बार बार कहा है, आज से नहीं चालीस साल से कहती आ रही है।
जी।
सभी सरकारें कहीं ना कहीं इस मामले में मैं मानता हूँ कि कहीं ना कहीं जो है कर्मचारियों को इस मामले में प्रताड़ित करती रही हैं, थोड़ा कम ज़्यादा बहुत ज़्यादा।
हम्म। हम्म।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी की मैं बता रहा हूँ, पिछले डेढ़ साल से मुझे नहीं लगता कि कोई कर्मचारी संघ ऐसा होगा जो कहीं ना कहीं सड़क के ऊपर ना हो। कभी चाहे ट्रांसपोर्टर्स की हड़ताल हो, चाहे कभी किसी चीज़ की हो, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट वालों की हड़ताल रहती है, एक्सटेंशन लेक्चर की अलग, गेस्ट की अलग रहती है, पीजीटी की अलग रहती है, जो जो क्वालिफाइड पीजीटी हैं लोग हैं, आंगनवाड़ी की चल रही, लगातार ये एक सिलसिला चलता जा रहा है।
हाँ। हम्म। जी।
पता नहीं सरकार कौन सी निद्रा में सोई हुई है।
हम्म। हम्म। ये जवाब लेंगे, उससे पहले जांगड़ा साहब आप ये बताइए, क्या कांग्रेस के वक्त में मुश्किलें कम थी, काम कम था?
इसमें बहन जी ऐसा है कि आंदोलन हमने कांग्रेस समय के भी समय भी बहुत किए हैं, लेकिन जो वायदा खिलाफी अभी वर्तमान सरकार के सामने हमारे साथ हो रही है, ऐसे पहले हमारे साथ कभी नहीं हुआ।
हम्म। हाँ। हम्म। वादा खिलाफ।
अभी जैसे रमणीक मान जी कह रहे हैं कि कहीं यानी हमारे कामों में कोर्ट बाध्य होता है, तो हम ये स्पष्ट करना चाहते हैं कि 24 अक्टूबर 2016 को माननीय सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था समान काम के बदले समान वेतनमान के बारे में है, लेकिन उसके ऊपर ना तो केंद्र का कोई राजनेता जा गया है, ना ही हरियाणा प्रदेश के अंदर किसी राजनेता ने इस बात के बारे में चिंतन किया है।
हम्म। हाँ। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
और उसके साथ जो यानी बार बार हमारे सामने बात आ रही है कि माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ जा कर के बातचीत करें, आपकी मांगों का समाधान हो जाएगा। हम ये क्लियर करना चाहते हैं कि हमने यानी haryana सरकार के साथ कई दौर की बातचीत की है, हैं और यानी माननीय मुख्यमंत्री जी खुद ये कहते हैं कि आपकी मांगें बिल्कुल जायज़ हैं, हैं यानी दो तीन महीने में यानी एक शिखर मीटिंग अधिकारियों के साथ बुलाई जाएगी, आपकी समस्याओं का समाधान होगा।
हाँ। हम्म। जी।
आज साढ़े तीन साल पूरे होने के उपरांत भी आज तक बात वहीं लटकी हुई है कि यानी सर्व कर्मचारी संघ के साथ बातचीत हुई, आजकल वो कोई फैसला मान्य नहीं हुआ। एनएचएम के यानी कर्मचारियों के साथ फैसला हुआ, आज तक वो मान्य नहीं हुआ।
हाँ।
और अभी आशा वर्कर के साथ जो फैसला हुआ इकतीस जनवरी को।
बिल्कुल, जो सहमति बन जाती है वो कितनी मानी जाती है, वो कितनी लागू हो जाती है, और इतने जो कर्मचारियों के वर्ग हैं वो सड़कों पर क्यों हैं? जवाब लेंगे बीजेपी से। बिल्कुल हंगामा तो बरपा है सरकार के लिए ही सही, लेकिन सरकार सुनेगी कब, ये भी बड़ा सवाल है। और सरकार सुन भी लेती है, मांगों पर सहमति भी बन जाती है, उनको लागू कब करती है, क्योंकि वादा खिलाफी के सरकार पर आरोप लगते हैं। साथ ही इसी डिबेट को हम फेसबुक पर लाइव भी दिखा रहे हैं, जहां लगातार कमेंट्स किए जा रहे हैं कि गेस्ट टीचर्स की बातें कब सुनेगी, किसानों की बातें कब सरकार सुनेगी, कंप्यूटर जो टीचर्स हैं उनकी मांगों को कब सुना जाएगा। तो आलम आप देखिए कि सरकार से लगातार मांगे की जा रही है, सरकार पर वादा खिलाफी के आरोप लग रहे हैं, सरकार के लिए कितना मुश्किल है और सरकार कैसे इन मुश्किलों से पार पाएगी 2019 से पहले, ये चर्चा कर रहे हैं कुछ खास मेहमानों के साथ। रमणीक मान साहब, वादा खिलाफी के आरोप लगे आप लोगों पर ब्रेक से पहले।
देखिए ज्योति जी, सवाल ही पैदा नहीं होता। हाँ, अपेक्षाओं को हम शायद सबकी ना पूरा कर पाएँ, परंतु एक बात निश्चित है कि समान कार्य समान वेतन के लिए भारतीय जनता पार्टी haryana की सरकार प्रतिबद्ध है, वो हमने करना है, हम करेंगे इसी इसी अपने इसी टर्म के अंदर, और बहुत जल्द इसको हम कर लेंगे सुनिश्चित।
जी। हम्म। जी।
बहरहाल जैसे कि रण सिंह मान साहब कह रहे थे, तो उनको मैं याद दिला दूं कि रण सिंह मान साहब, जनवरी 2014 मैंने चेक किया ब्रेक के अंदर, आपने पच्चीस सौ रुपये बढ़ोतरी की घोषणा करी थी जेबी टीचर्स के लिए, आपने नहीं किया। बहरहाल उसके अतिरिक्त नौ हज़ार ऐसे जेबीटी टीचर्स थे जिनकी आपने भर्ती की प्रक्रिया जो है आप पूरी नहीं कर पाए थे, वो भर्ती की प्रक्रिया भी हमने पूरी करी।
हम्म। आप लोगों ने जो किया वो बहुत अच्छा है, आप सरकार हैं, आपकी जवाबदेही भी है, जिम्मेदारी भी आप लोगों की है, लेकिन जो नहीं किया और अगर वादे पूरे कर रहे हैं तो वादा खिलाफी के आरोप क्यों सरकार पर?
यहाँ तक कि यहाँ तक यहाँ तक कि नहीं नहीं ज्योति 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 जी मैं वही कहना चाह रहा हूँ ज्योति ज्योति मेरा निवेदन है, मेरे सिर्फ आप आप, आप पेशेंस से एक सेकंड एक मिनट सुन लीजिए केवल।
बताइए, बताइए जी, सुनाइए।
इसी प्रकार चौटाला साहब के समय के एच सी एस तीस ऐसे अधिकारी थे जिनका जिनको लगाने का काम हमने किया। बाईस सौ से अधिक इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, औद्योगिक सुरक्षा बल के लोग थे जिनके ऐसे सैनिकों को लगाने का काम भी हमने किया है।
हम्म।
इससे अधिक तेरह हज़ार से अधिक डायरेक्ट एडवर्टीजमेंट्स के थ्रू रिक्रूटमेंट, ऐसे चौवन हज़ार ऐसी और नौकरियाँ जो है हमने देने का अब प्रावधान किया है।
क्या उनसे आंगनवाड़ी वर्कर्स की मांगे पूरी हो गई सर?
देखिए, आंगनवाड़ी वर्कर्स की डिमांड का जहां तक प्रश्न है ज्योति जी, मैंने आपसे पहले आपको अनुरोध किया, निवेदन किया, जांगड़ा साहब को भी मैं सीधा बता रहा हूं कि ग्यारह हज़ार पाँच सौ कुछ रुपए का ऐसा सरकार उनको देने की नीयत बना चुकी है।
टॉपिक ये है। हम्म।
सरकार ने उनको ऑफर दे रखा है कि जी आपको हम ये देने के लिए तैयार हैं, और उसको अब जैसा कि इनका कहना कि भी एक संघ ने स्वीकार लिया है, दूसरे संघ उसको स्वीकार नहीं रहे, तो आप अपना शिष्टमंडल लेके जाइए, आप भी बात कीजिए, उसके अंदर कोई कोई संदेह नहीं होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
अब जहां तक और किसी वर्ग की या और किसी कैटेगरी के वर्कर्स की बात आती है तो उसके अंदर भी पहले मैंने कहा कि सरकार समान कार्य समान वेतन देने के लिए प्रतिबद्ध है।
हाँ।
हम्म।
अब अगर कोई इस बात को ये कहे कि जुठला दे कि साहब कोई संगठन तो भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हैं, कोई वामपंथी से जुड़े हुए हैं, कोई कांग्रेस या लोकदल से जुड़े होंगे, इन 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 बातों को
नहीं, जो संगठन सरकार से मिला क्या उसको कहा गया कि समान काम के बदले समान वेतन दिया जाएगा?
जी।
वहां तो संगठन और वादा दो अलग अलग चीजें हैं कि कौन सा संगठन मिला और मिलने के बाद वादा क्या किया सरकार ने, वो अलग चीजें हैं।
जी। ठीक है, ठीक है ज्योति जी, जहाँ तक ये जो आपने दो दो मुद्दों पर बात करी, पहला कि जो डेलीगेशन गया वो मिला, उसको क्या सरकार की तरफ से आश्वासन दिया गया, एक, और दूसरा कि क्या सरकार प्रतिबद्ध है या नहीं समान कार्य समान वेतन की तरफ।
हम्म। हम्म।
तो मैं दोनों बातों के ऊपर उत्तर दूंगा। जी हाँ, सरकार ने जो अपने आंगनवाड़ी वर्कर्स हैं उनका जो मानदेय है वो इक्यासी सौ चालीस रुपये से बढ़ा के साढ़े ग्यारह हज़ार के लगभग करने का आश्वासन दिया है और वो ऑफर उनको दे रखी है, जिसको कुछ संगठनों ने, इनके कई ग्रुप्स ने स्वीकारा भी है।
हम्म। हम्म।
पहला।
हम्म।
दूसरा, क्या समान कार्य समान वेतन देने के लिए सरकार प्रतिबद्ध है? जी हाँ, हम उसको देने के लिए प्रतिबद्ध हैं और उसके ऊपर कार्य चल रहा है। विभिन्न जितने भी देखिए 112, 120 से अधिक, कुछ मेरे को ध्यान नहीं है कितनी कैटेगरीज हैं, अलग अलग कैटेगरीज हैं जिसके अंदर विभिन्न प्रकार के स्किल्ड और अनस्किल्ड लेबर्स या वर्कर्स को रखा जाता है।
हम्म।
उसके ऊपर उन विभागों से इस इस को रेगुलराइज करने के लिए प्रपोजल्स मांगे गए हैं, उसको किया जाएगा।
ढोल साहब, समान काम समान वेतन को लेकर सरकार काम कर रही है, लेकिन जो कर्मचारी वर्ग है सड़कों पर उनको भी समझाया जाए फिर कि आपका वादा जो किया गया था आप लोगों से वो माना जाएगा, आपकी मांगे पूरी की जाए।
नहीं नहीं, एक मिनट ज्योति, मैं माफी माफी चाहूंगा ढोल साहब आपसे।
जल्दी।
ज्योति देखिए, ऐसा है कि चाहे वो माननीय नेता प्रतिपक्ष हो, चाहे वो सीएलपी लीडर कांग्रेस पार्टी के हों, उन्होंने जाके सिर्फ आग में घी डालने का काम किया है।
हम्म।
इन्होंने जब इनके अपने समय में किया गया, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, पच्चीस रुपये जनवरी दो हज़ार चौदह में, देखिए देखिए देखिए
क्या बीजेपी उस वक्त साथ नहीं देती थी? सड़कों पर जो लोग आते थे क्या बीजेपी साथ नहीं देती थी? आप
इसका मतलब वो आग
बीजेपी
लोग जंतर मंतर तक
में घी डालते थे,
बीजे बीजेपी
जाते थे, आप लोग
वो आग में।
बीजेपी बीजेपी सत्ता में, बीजेपी ने सत्ता में आते ही जो उनसे पच्चीस सौ रुपए कांग्रेस पार्टी के दिए हुए थे वो इंक्रीमेंट दिया और साथ ही उसको ग्यारह हजार पांच सौ रुपए आज करने का हमने निर्णय लिया है, ऐसी ऑफर भी दी है।
जंतर मंतर तक जाते थे, विपक्षी दल अपनी भूमिका निभा रहे हैं। जी। हम्म। ढोल साहब, आग में घी डालने का काम कर रहा है विपक्ष।
बिल्कुल जी, कपड़े उतार करके खुद तो ये प्रदर्शन कर सकते हैं, वो अब आग में घी डालना नहीं होता, ये आग में घी डालना है।
हम्म।
विपक्ष का धर्म है सरकार के विरुद्ध जो है लोगों के जो जितने भी मुद्दे हैं उनको उठाना, ताकि सरकार के ऊपर दबाव बने और सरकार कार्य करे।
जी।
ये जिस दिन ये विपक्ष का धर्म समाप्त हो जाएगा उस दिन लोकतंत्र की परिभाषा ही समाप्त हो जाएगी। तो सबसे पहले तो मान साहब इस चीज़ को दुरुस्त करें, जो भी विपक्ष पार्टी है, चाहे उस समय पर ये विपक्ष में रही उनकी भी ड्यूटी थी, आज हमारी भी ड्यूटी है, तो हमें हमारे अधिकारों को आप आग में घी डाल, डालने जैसी इस प्रकार की संज्ञा का संज्ञा
हम्म। बिल्कुल। और सरकार कम से कम मौका ना
मैं बताऊंगा,
को नहीं करना।
देना, सरकार मौका ही
मैं बताऊंगा,
एक चीज,
ना दे विपक्ष को,
मैं बताऊंगा,
एक चीज, दूसरी चीज ये है,
मुद्दा ही ना दे।
इनके पास मुद्दा और है भी नहीं कोई।
दूसरी चीज ये है, दूसरी चीज ये है, हाँ ये और क्या मुद्दे होते हैं?
हम्म।
कर्मचारी के मुद्दे, किसान के मुद्दे, लोगों के मुद्दे, और क्या मुद्दे होते हैं? और कोई मुद्दा है ही नहीं आपके पास
बताऊंगा,
हम्म।
में।
बताऊंगा, बताऊंगा।
ये कोई ये मतलब कोई जुमले मारने वाली की क्या बात है?
नहीं नहीं, जुमले मारने वाली बात नहीं है ढोल साहब, देखिए।
अब आज स्टाफ नर्स यदि स्टाफ नर्स, एक मिनट
हाँ।
हम्म, बोलिए आप।
सर, स्टाफ नर्स यदि काला बिल्ला लगा करके, ब्लैक बैंड लगा करके जा रही है, लैब टेक्नीशियन को कोर्ट का रास्ता अपनाना पड़ रहा है कि उनको प्रमोशन नहीं मिलती, ऐसे ही जो एक्सटेंशन लेक्चरर को यदि कोर्ट के थ्रू जाना पड़े, गेस्ट टीचर इतने इतने दिन तक सड़क के ऊपर जाकर के बैठे रहते हैं, महिलाएं अपना मुंडन तक करा लेती हैं, तो इनके बाद में भी इनको ये लगता है कि यदि विपक्ष उसको समर्थन करे तो उसके बाद में ये एक प्रकार का इनके पास में कोई और मुद्दा नहीं है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
विपक्ष के मुद्दे वही मुद्दे होते हैं जो जनता के मुद्दे हैं।
हम्म।
यदि जनता के पास में मुद्दे हैं तो विपक्ष तो मुद्दे मुद्दे रखेगा ही रखेगा।
बिल्कुल, सरकार मुद्दे ही ना देना, सरकार संतोष रखे कर्मचारियों के बीच में और बाकी लोगों के बीच में कि देखिए आपके लिए काम करवाया जा रहा है, आपकी मांगों को भी सुना जा रहा है, आपके हितों को सुनने के लिए सरकार है।
कॉफी।
रमणीक मान साहब, इस बात का जवाब दीजिए कि विपक्ष जो है अपनी भूमिका अदा कर रहा है, लेकिन सरकार की जो जिम्मेदारी होनी चाहिए कि आप वाटर कैनन का जिस तरह से पुलिस इस्तेमाल करती है, हल्का बल प्रयोग भी किया जाता है, आप लोग रोकने की बजाय सुने बातों को, सहमति बने, उनको लागू किया जाए।
देखिए ज्योति जी, जहाँ तक प्रश्न है लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने का, वो कानून व्यवस्था अपना एक अलग क्षेत्र है।
हम्म।
जहाँ तक डिमांड्स मानने का एक पॉलिटिकल दृष्टिकोण से बात है, वो शिष्टमंडल मुख्यमंत्री जी से मिला, उन्होंने आश्वासन भी दिया।
हम्म।
वो जो विभिन्न जैसे आंगनबाड़ी वर्कर्स हैं, वो माननीय कविता जैन जी से मिले, उन्होंने भी आश्वासन दिया।
ये कानून व्यवस्था कायम रखना क्या haryana पुलिस की ही जिम्मेदारी है?
सुनिए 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 सुनिए, नहीं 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 नहीं, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, नहीं ज्योति जी देखिए ऐसा है, आपके प्रश्न का उत्तर दे रहा हूँ।
मान साहब ने भी सवाल किया था। सर सुनिए, आप सुनिए, आपसे ही सवाल है सर, आपसे ही सवाल है। चंडीगढ़ पुलिस रोकती, दिल्ली पुलिस वहां रोकती, haryana पुलिस रोक के खड़ी होती हर जगह।
देखिए देखिए ऐसा ऐसा है ऐसा है, देखिए आप जहाँ तक प्रश्न चंडीगढ़ पुलिस का है, चंडीगढ़ पुलिस कोई हमारे अधीन नहीं है।
जी।
चंडीगढ़ पुलिस ने भी वाटर कैनन्स का प्रयोग किया है और अलग अलग समय पे haryana से आने वाले लोगों का, पंजाब से आने वाले लोगों का ऊपर उन्होंने ऐसा बल प्रयोग किया है।
हम्म। जी। हम्म।
चंडीगढ़ पुलिस को हमारे अधीन नहीं है, ये बात इस बात से स्पष्ट होती है कि उन्होंने हमारे ऊपर भी मुकदमे दर्ज किए हैं, तो ऐसा नहीं है।
हम्म।
देखिए पुलिस और पुलिसिंग और लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना एक अलग एक अलग विषय है। जहाँ तक हम आज के विषय पर केंद्रित रहें अगर तो बेहतर रहेगा।
नहीं, आज का ही विषय है सर, ये आज का ही विषय है कि मांगे सुन लीजिए ना, बैठक कर लीजिए, सहमति हो जाए तो ये जरूरत ही नहीं पड़ेगी।
देखिए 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 मांगे सुनी है नहीं ज्योति जी, ज्योति जी एक मिनट, रण
मैं स्पेसिफिक कह रहा हूँ,
हाँ
सिंह मान जी, मान जी
स्पेसिफिक कह रहा हूँ, haryana पुलिस रोक रही थी आज पंचकुला में और
बिल्कुल, यही मैंने पूछा
देखिए
मैं गवाह हूँ।
आपका सवाल।
देखिए ऐसा है मान साहब, मैं आपको एक बात बड़े स्पष्ट बताऊं, जहां तक आपके समय के मानदेय बढ़ाने की कीमत जो बात आई वो नहीं दिया आपने, या आपने 9000 से अधिक जेपीटी को भर्ती किया, उनको ज्वाइनिंग नहीं करवाई, वो उसकी बात हो, चाहे चौटाला साहब के समय के हों बाईस सौ से अधिक औद्योगिक सुरक्षा बल के लोग, उसके ऊपर आपका कोई उत्तर नहीं है।
हम्म। हम्म।
आप जब भारतीय जनता पार्टी ऑफर देती है, एक रीजनेबल ऑफर देती है और ये कमिटमेंट देती है कि साहब समान कार्य समान वेतन के लिए हम प्रतिबद्ध हैं, हमने वो देना है, हमने वो करना है, पर वो एक योजनाबद्ध तरीके से कैटेगरी वाइज अब कई कैटेगरीज में हो चुका है।
हम्म।
जैसे कि होमगार्ड की हम बात कर रहे थे तो होमगार्ड के जितने भी वॉलंटियर्स हैं उनका जो मानदेय है वो बढ़ा के कांस्टेबल्स के बराबर कर दिया गया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसे ही जैसे ड्राइवर्स हैं या हैवी ड्राइवर्स हैं उनके भी जो मानदेय है वो रेगुलर्स के बराबर कर दिए गए। देखिए ऐसा नहीं है कि पार्टी या सरकार इस चीज़ के प्रति प्रतिबद्ध नहीं है।
हम्म। ठीक है।
मेरा कहना केवल इतना है कि यदि सरकार के पास कोई विषय आता है उसके संज्ञान में, उसके ऊपर पूरी गंभीरता से जिसे कहते हैं विचार किया जाता है।
हम्म। कब गंभीरता से सोचती है? जब धरने प्रदर्शन हड़ताल सब कर लिया जाता है, जब विधानसभा घेराव की कोशिशें की जाती हैं।
नहीं नहीं ज्योति जी, ज्योति जी आपने, ज्योति जी ऐसा है, ज्योति जी नहीं, देखिए गलत बात, देखिए नहीं नहीं आप,
जांगड़ा साहब अब आप बोलिए, रुकिए मान साहब, नहीं आपने आपने जवाब पूरा
इसमें
आप नहीं नहीं
किया सर, आपको समय दिया
ज्योति जी ये है,
आप देखिए, आप मैं बात करता हूं उसके ऊपर आप तड़का लगा के जो है ना आगे बढ़ जाते हैं, या तो आप पूरा उत्तर लीजिए या तो ज्योति जी आप पूरा उत्तर लीजिए, ऐसा ठीक नहीं है ज्योति जी।
मैंने, नहीं मेरी मजबूरियां समझिए सर, नहीं सर, नहीं मेरी मेरी मजबूरियां समझिए सर, आपको आपको नहीं वक्त ही दिया जाएगा ना, उत्तर के लिए वक्त उतना ही दिया जाएगा।
फिर आप मेरे को इस बात का उत्तर देने का अवसर दीजिएगा, जो आपने बात कही है इसका उत्तर देने का अवसर दीजिएगा।
हम्म आएंगे आपके पास, आएंगे आपके पास। जांगड़ा साहब बोलिए।
इसमें बहन जी हमारा कहना ये है कि जो गेस्ट टीचर की बात है, जो गेस्ट टीचर जंतर मंतर पर यानी कांग्रेस पार्टी की सरकार में बैठे हुए थे और हमारे जो रामविलास शर्मा जी जो उस समय एक सत्ता के लिए ललायित थे, हैं, और उस समय ये कह करके आए थे कि हमारी सरकार आई तो यानी यानी पहली कलम से हम उसको पक्का करेंगे सभी को।
हाँ, पहली कलम से।
है, अब मुझे लगता है कि वो कलम शायद अपना माननीय प्रधानमंत्री जी की जेब में कहीं गलती से विदेश में चली गई, वो आज वो वही रह गई है।
हम्म
और उसके साथ साथ जो घोषणा पत्र की बात हम करें, यानी हमने किसी राजनीतिक पार्टी को ये नहीं कहा था कि हमारी मांगों को घोषणा पत्र में शामिल कीजिए आप, हैं, और इसमें हमारी मांगों को घोषणा पत्र में यानी शामिल किया गया बीजेपी के द्वारा, है, जिसमें यानी सभी कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने की बात है, है, और नियमित भर्ती की बात है, ठेका प्रथा और निजीकरण के ऊपर रोक लगाने की बात है, पंजाब के समान वेतनमान की बात है, है, तो आज वो घोषणाएं कहाँ रहेगी?
जी। हम्म हाँ।
मात्र एक कागज का टुकड़ा बन करके रह गया घोषणा पत्र। और जो मैं बात कर रहा था कई दौर की यानी बातचीत हमारी माननीय मुख्यमंत्री जी haryana सरकार के साथ हो चुकी है, और पंजाब के समान वेतनमान के बारे में तो मुख्यमंत्री जी खुद ये कहते हैं कि उसको तो एक चुनावी जुमला समझ करके भूल जाइए, है, तो क्या यही उम्मीदें हैं हमें इन सरकार से?
जी। हम्म हम्म जी।
क्या हमारे यानी घोषणा पत्र में किए गए वायदे ऐसे ही पूरे होंगे? है, क्या हमारी यानी समस्याओं का समाधान इसी प्रकार यानी जारी रहेगा?
हम्म
और उसके साथ साथ जहाँ पर भर्ती की बात कर रहे हैं, मैं दावे के साथ कहता हूँ भर्ती की बात तो अलग है, नियमित भर्ती की जो एक अभी जो करंट में जो haryana रोडवेज की आई उसकी बात मैं बाद में करूँगा, यानी जो कच्चे कर्मचारियों को निकाल करके यानी कच्चे कर्मचारी रखना, नियमित भर्ती किसी में नहीं, आज तक रेगुलाइजेशन किसी डिपार्टमेंट में नहीं है, और समान काम के बदले समान वेतनमान के बारे में कह चुके हैं, तो अब यानी कैसे यानी कब तक बर्दाश्त करते रहेंगे?
जी। जी। हाँ। जी। हम्म
अभी जैसे हरनीक मान जी कह रहे थे कि पंजाब के समान वेतनमान की, और सॉरी समान काम समान वेतनमान की, है, जैसे अभी केंद्र की सरकार ये कह रही है कि 2022 में यानी हर एक आदमी को अपना अपना घर होगा, है, क्या ये यानी जो समान वेतनमान है यानी जो क्या ये अपने चुनाव के बाद में होगा क्या?
हम्म समान वेतन। हम्म ठीक है।
है, कब विचार करेगी इसके ऊपर सरकार, घोषणा पत्र के ऊपर कब विचार करेगी?
हम्म हम्म हम्म
ये हमारे लिए गंभीर मामला है।
रण सिंह मान साहब, ये सवाल बहुत वाजिब है क्योंकि चुनाव भी करीब है।
जी।
सरकार कह रही है कि समान काम के बदले समान वेतन दिया जाएगा।
ऐसा है कि पूरे haryana के लोगों को, कर्मचारी हो चाहे और दूसरे वर्ग हो, ये सुनते सुनते कान पक लिए।
हम्म जी।
सरकार की ओर से जब भी इनके प्रवक्ता बोलते हैं या सरकार का कोई और नुमाइंदा बोलता है, मंत्री जी बोलते हैं या मुख्यमंत्री जी कि जी ये करेंगे, ये सुनने को आज तक नहीं मिला कि ये हमने कर दिया है।
जी। कर दिया।
तो ये एक बहुत ही इनके लिए दुविधाजनक स्थिति है, क्योंकि इनको शायद एक्सीडेंटली सत्ता मिल गई।
भूल गए सारे कि हम कहाँ कहाँ जा कर के क्या क्या वायदे किए थे और हमारे घोषणा पत्र में क्या थी।
हाँ।
रही बात ये कांग्रेस की कह रहे हैं कि इतना वो नहीं था। दो चीज़ें बड़ी स्पष्ट हैं।
हम्म।
ये कह रहे हैं नौ हज़ार की जेबीटी की सिलेक्शन की, इन्हीं की सरकार ने एफिडेविट दिया और उस सिलेक्शन को सही माना और ये मामला कोर्ट में गया। इन्होंने केवल आज साढ़े तीन साल हो गए, ज्वाइनिंग कितनी की होगी ज़रा ये बता दें।
हम्म।
तेईस हज़ार से ऊपर इन्हीं के सिलेक्शन किए हुए सारे केसेज हाई कोर्ट में क्यों हैं?
जी।
एक हो जाए, दो हो जाए, पाँच हो जाए। दूस तीसरी बात, कुछ से लोगों की या कुछ दलों की ये इस बात के शिकार हैं मेंटली कि भाई कांग्रेस की आलोचना करोगे तो शायद बीजेपी के नज़दीक चले जाओ। वो वैसे कहें, कांग्रेस ने छठा वेतन आयोग जो उसके समय लागू हुआ था, सारे कर्मचारी जानते हैं कि उसमें कितना उनको एक सम्मानजनक बढ़ोतरी मिली थी।
हम्म। ठीक है। हाँ।
सातवें वेतन से आयोग से बहुत बड़ी उम्मीद थी जो इनके टाइम हुआ, उससे कितनी निराश हुए।
हम्म।
ये ये फैक्ट्स हैं जो ये झुठला नहीं सकते हैं। ये आरोप बेशक लगाएं, करके इन्होंने कुछ नहीं दिखाया।
हम्म।
इसीलिए इसीलिए न केवल कर्मचारी, सभी वर्ग आक्रोशित हैं।
रविंद्र ढुल साहब आएंगे। रमणीक मान साहब, एक सवाल मैं ढुल साहब से अभी। ये सभी वर्ग जो आक्रोशित हैं, ये सरकार को कम से कम गंभीर लेना चाहिए इस बात को फिलहाल।
और।
निश्चित रूप से लेना चाहिए ज्योति, इनके खुद के ही तो स्वयं के ही तो वायदे हैं, कोई बाहर के तो नहीं है। क्या पंजाब के समान वेतनमान के लिए इनकी सरकार ने नहीं कहा था?
हाँ।
यदि कहा है तो लोग यदि उसके लिए सड़कों पर आते हैं तो क्या दोष है इनका, बताओ उन लोगों का।
हम्म।
आपने जो कमिट किया आप उसको पूरा कीजिए, यदि आप उसे पूरा करेंगे तो लोगों को, कर्मचारियों को सड़क पे आने की कोई आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी।
जी।
लेकिन ये जिस प्रकार से वायदा खिलाफी की हम बात करते हैं कि इनके जाकर के नेता जाकर के धरना स्थल में जाकर के कोई कोई आश्वासन दे आते हैं, वो नहीं होते पूरे तो लोगों को फिर सड़क पे आना पड़ता है, वो नहीं होते पूरे फिर लोगों को चंडीगढ़ तक आना पड़ता है, फिर ये उनके ऊपर लाठियां बरसाते हैं, वो घर जाते हैं।
हम्म। आश्वासन देते हैं। हाँ। हम्म।
तो इस प्रकार का जो एक कुचक्र लगातार चल रहा है, जितने भी धरने प्रदर्शन है इनके पहले छोटे स्तर के नेता मनाने जाएंगे, आश्वासन दे आएंगे, सरकार उनकी कोई बात मानती नहीं है।
हम्म।
ऐसे कोई एक उदाहरण नहीं है हमारे पास में, सैकड़ों उदाहरण है जहाँ पर इनके ओएसडी तक जाकर के वहाँ पर धरने पर कमिट करके आए हैं और उसके बाद में वो बातें पूरी नहीं हुई है, लोगों को चंडीगढ़ तक आना पड़ा, लाठियाँ खानी पड़ी, सीएम के आवास के बाहर जाकर के लाठियाँ खानी पड़ी, वहाँ पर कैनन चल रही है।
जी। हम्म। हम्म।
ऐसे आपके पास में गेस्ट टीचर्स में, पीजीटी में, आंगनवाड़ी का तो मेरे को मुझे जानकारी नहीं है, लेकिन ये कम से कम ये कमिटेड तौर पे मैं कह रहा हूँ, गेस्ट टीचर और पीजीटी के मामले में ऐसा निश्चित रूप से हुआ है जहाँ पर ओएसडी ने जाकर के कमिट किया, वो कमिटमेंट पूरी नहीं हुई और उसके बाद जाकर के उनके ऊपर लाठीचार्ज हुआ।
हाँ, हाँ। हम्म। हम्म। ठीक है रमणीक मान साहब, आप बोलिए, आप बोलिए।
देखिए, जी जी ठीक है, सुनिए, ऐसा है कि बहरहाल जो बात जैसे कि मान साहब ने कही और ढुल साहब भी कह रहे थे कि जो पूरा किया है वो बता दें।
हम्म। हम्म।
तो देखिए, जैसे हमारे एक्सटेंशन लेक्चरर्स हैं, इनका जो मानदेय था उसको अठारह हज़ार से बढ़ा के पच्चीस हज़ार किया गया।
कोर्ट के डायरेक्शन पे,
ऐसे
हम्म।
कोर्ट कोर्ट के डायरेक्शन
ऐसा ढुल साहब, मैं आज जब आप बोल रहे थे तब मैं नहीं बोल रहा था।
मई 2016
जब जब देखिए, जब आप बोल रहे थे तब मैं नहीं बोल रहा था।
जी।
बहरहाल आपके समय भी ऐसा कई बार हुआ है कि आप लोग अपील में चले गए हैं या अन्य सरकारें भी अपील में चली जाती थी, नहीं बढ़ाते थे।
हम्म। हम्म।
खैर उस विषय में नहीं जाते। बहरहाल मैं जो अपनी उपलब्धताएं हैं, जो बातें देखिए, देखिए ज्योति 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 देखिए ऐसा है, जहाँ तक होम गार्ड्स का संदर्भ था, उनकी जो मानदेय है उसको अट्ठारह हज़ार से बढ़ के तकरीबन साढ़े चौबीस पच्चीस हज़ार के लगभग ले गए हैं।
लेकिन आप लोगों ने तो वादा किया था ना, पंजाब के समान वेतन की बात कर लें, आप लोगों ने वादा किया था घोषणा पत्र में, कर्मचारियों को पक्का करने का भी वादा किया था। हम्म।
इसी प्रकार से डीसी रेट्स जो हैं उसके अंदर वृद्धि करी है एक सौ बारह कैटेगरीज के अंदर। और मैंने जैसे आपको पहले कहा कि समान कार्य समान वेतन के लिए हम प्रतिबद्ध हैं, उसके ऊपर काम चालू है, चल रहा है, जारी है। और कई कैटेगरीज में, उन एक सौ बारह कैटेगरीज में से कई कैटेगरीज के अंदर उसको लागू कर दिया गया है, जैसे कि मैंने आपको बताया है।
हम्म। हम्म।
और किसी कैटेगरी के अंदर जैसे अब कोई मैटर यदि सब्जुडाइज है या कोई जैसे डिस्कशन के अंदर कोई डेलीगेशन आती है, उसको ऑफर दी जाती है।
तो जो लोग सड़कों पर हैं सर, क्या सरकार को व्यक्तिगत किसी तरह की दिक्कतें उन लोगों से?
देखिए एक मिनट, देखिए देखिए ऐसा है, सरकार, देखिए सरकार को किसी से कोई व्यक्तिगत आपत्ति नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, परंतु जैसा कि मैंने आपसे पहले कहा कि इसके ऊपर काम चल रहा है, कहीं पे संवैधानिक बाधाएं हैं जिसके अंदर लीगल हर्डल्स हैं, उनको दूर करने के लिए, वैसे उनके अंदर संशोधन करने के लिए भी सरकार ने निर्देश जारी करे हैं कि अगर इसके अंदर कोई लीगल हर्डल है तो, क्योंकि जो आंगनबाड़ी वर्कर्स हैं ये एक डब्ल्यू एच ओ का प्रोजेक्ट, ये एक world बैंक का प्रोजेक्ट है जिसके अंदर साठ चालीस की रेशो के अंदर साठ केंद्र का और चालीस प्रदेश सरकार का रहता है कॉन्ट्रीब्यूशन।
उनका भी कर दीजिए। हम्म। हाँ। हम्म।
और ये workers basically they not government employees है, वॉलंटियर्स है, वर्कर्स हैं।
हम्म। तो केंद्र में भी आपकी ही सरकार है, कोशिशें तो कीजिए कम से कम।
देखिए मैं मैं आपको केवल एक बात बताना चाहता हूँ, जो मैं एक चीज़ यहाँ पे स्पष्ट देख रहा हूँ, जैसा कि उत्तर प्रदेश के अंदर एक माहौल बन रहा है जहाँ पे सपा और भाजपा मिलके जो है ना आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे हैं, मुझे दिखता है कि शायद haryana के अंदर भी कांग्रेस और लोकदल को एक साथ मिल जाना चाहिए और भारतीय जनता पार्टी का सामना करना चाहिए आने वाले समय।
आर्यमान साहब। हम्म। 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 ठीक है, ठीक है। हम्म। ईश्वर सिंह जी छोटा सा कमेंट कीजिए, छोटा सा कमेंट, बहुत कम समय।
अभी रमनीक जी ने कहा कि हमने अठारह हज़ार से पच्चीस हज़ार रुपये एक्सटेंशन कर दिए।
हम्म।
मैडम सच्चाई ये है कि ऑनरेबल हाई कोर्ट ने तिरानवे सौ सी डब्ल्यू पी तिरानवे सौ Rita Tandon versus state of Haryana, जिसमें हज़ारों एक्सटेंशन लेक्चर कोर्ट में गए और वहाँ से दो डिसीजन मिले कि इनकी सैलरी फिक्स की जाए और इनके इंटरव्यू बंद किए जाए।
हम्म। हाँ। जी।
कोर्ट में कंटेम्प्ट फाइल हुए और जो दादेन P S H E doctor Mahavir Singh थे, उन्होंने तीन बार एसोसिएशन जगह आप कंटेम्प्ट उठाएं हम आपके कर देंगे।
हम्म। जी।
सच्चाई है कि दोनों काम जो है वो कोर्ट से हुए हैं और स्टेट गवर्नमेंट ने क्या किया, स्टेट गवर्नमेंट केवल लोगों को बाहर कर रही है, बाहर
जल्दी बोलिए सर। हम्म।
नहीं नहीं नहीं, स्टेट
हाँ।
कर रही है।
गवर्नमेंट ने ग्रुप सी और डी की नौकरियों के अंदर देखिए उसका नौकरी देने की प्रक्रिया सरल की है।
स्टेट गवर्नमेंट ने स्टेट गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट रमनीक जी, रमनीक जी आप,
देखिए ऐसा नहीं कि सरकार ने कुछ नहीं किया। देखिए आप सुनिए, आप आप एक अपना व्यक्तिगत आपका एक इशू है जिसके अंदर आप कह रहे हैं अठारह से पच्चीस हजार जो कोर्ट के माध्यम से हुआ, ऐसा कई बार हुआ कि देखिए कोर्ट ने उसके अंदर पच्चीस हजार से अधिक भी कह सकती थी, हम उससे अधिक भी दे सकते थे,
मान साहब आप सुनिए सर, रिक्वेस्ट है आपसे, इन्हीं से पहला ही सवाल किया मैंने ब्रेक के बाद, सुन लीजिए इनको। हम्म।
रमनीक जी,
परंतु जो एक कोर्ट के आदेश के ऊपर अगर उसकी पालना भी की जाती है तो उसके खिलाफ अगर सरकार नहीं जाती अपील में तो वो दिए हैं पैसे, माध्यम
हाँ।
रमनीक जी,
था सरकार के पास, ऐसा पहले
मान साहब
रमनीक जी,
सरकारों ने
सुनिए ना,
रमनीक जी आप,
किया है। और
सुनिए, इनका आखिरी जवाब है
आप
मैं आपकी जानकारी के लिए भाई साहब एक बात और आपको फॉर the record बताना चाहता हूं कि जो मानदेय हैं, चाहे वो आंगनबाड़ी वर्कर्स के हो चाहे होमगार्ड्स के हो, भारत, पूरे भारत के अंदर haryana सबसे ज्यादा देने वाला, सबसे ज्यादा मानदेय देने वाला प्रदेश है।
ये, सुन लीजिए, सुन लीजिए सर, आपको आपको सुझाव मिल जाएंगे, सरकार को सुझाव मिल जाएंगे। ठीक है, रण सिंह मान साहब आखिरी कमेंट कीजिए इस चर्चा का। रण सिंह मान साहब, आपने शुरुआत भी इसी बात से की थी, रण सिंह मान साहब आखिरी कमेंट सर, सर समय नहीं है, रिक्वेस्ट है आपसे, रुकिए एक बार के लिए, समय
और दूसरी बात, और दूसरी बात नहीं, देखिए देखिए सबसे अधिक मानदेय देने वाली सरकार है haryana, और
ऐसा है,
नहीं है।
सातवें वेतन आयोग को लागू करने वाली भी
रण सिंह मान साहब बोलिए।
देखिए सुनिए, नहीं नहीं है, सुनिए मैं ये कह रहा हूँ और जो तथ्य भी है ये बेशक फिर दोबारा से कर ले,
haryana सरकार सबसे पहली सरकार हुई पूरे, पूरे देश के अंदर। ऐसा नहीं है।
जी।
सरकार का कोई डिसीजन नहीं है। ग्यारह हज़ार केवल इनकी ऑफर है, ऑफ, ऑफर को
हम्म।
साढ़े ग्यारह हजार पे ऑफर का, देखिए भैया ऐसा है, देखिए ऐसा है, ऐसा फैसला मान्य नहीं है भाई, फैसला मान्य नहीं है, वाम वाम दलों को मान्य नहीं है, नहीं वाम दलों को देखिए
आप ऑफर है, ऑफर है, फैसला नहीं है, फैसला नहीं है, फैसला नहीं है। नहीं तो आप, आप ये दावा तो नहीं कर सकते ना कि हमने दिया है, हम ना ये तो दावा नहीं कर सकते हमने दिया है।
सर, ये जो लेफ्ट लीनिंग इंटेलेक्चुअल्स हैं, जो
चलिए बजट सत्र की शुरुआत
मैं दूसरी,
लेफ्ट लीनिंग
हो गई, एक बार फिर से इस विषय
दूसरी, दूसरी ये कह रहा
इंटेलेक्चुअल्स हैं,
को उठाया जाना है,
हूं
जो वामपंथी विचारधारा के लोग हैं,
फिर चर्चा करेंगे।
ज्योति जी, दूसरी, दूसरी
उन्होंने शुरू
सर पांच
बात
से लेके आज तक
लेकिन बहुत जल्दी।
दूसरी बात यह है,
हमेशा anti establishment, anti anti government सोच रखी है।
रमणीक मान साहब सुनिए सर, सुनिए, आखिरी कमेंट है सर, अब क्या बहस करेंगे इस पर, आखिरी कमेंट है, सुन लीजिए।
अब दूस, दूसरी बात यह है जो ये कर सकते हैं, क्योंकि ठीक है कि सिक्सटी फोर्टी के रेशो में बांटते हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट के जितने भी प्रोजेक्ट हैं, लेकिन ये रिस्ट्रिक्शन कहीं है, ये पाबंदी कहीं नहीं है कि स्टेट गवर्नमेंट जो अपना हिस्सा बढ़ा दे बढ़ा दे तो कोई दिक्कत नहीं
हाँ। हम्म। ठीक है, ठीक है सर, ठीक है, चलिए समय इजाजत नहीं दे रहा आगे चर्चा के लिए।
बढ़ाया, वही तो किया
है। कहाँ
बहुत शुक्रिया,
है,
बढ़ाए?
शुक्रिया सभी का इस चर्चा में बने रहने के लिए, वक्त देने के लिए।
वही तो किया है। और ग्यारह पांच सौ कैसे हुए साहब, और कैसे हुए?
तो बड़ी बात में चर्चा ये की कि जितना हंगामा एक देखा जा रहा है उससे सरकार किस तरह से पार पाएगी, सरकार की मंशा भी है या फिर नहीं। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार।